हेलो नमस्कार, आप देख रहे हैं WORLD REPORT। इस वक्त की बड़ी खबर के साथ जुड़ रहे हैं। बता दें कि बिहार के सभी होमगार्ड जवानों के लिए बहुत अच्छी खबर है, क्योंकि बिहार सरकार ने आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ा फैसला लिया है कि जितने भी बिहार के होमगार्ड जवान हैं उन सभी को राज्य कर्मियों जैसा 100% फैसिलिटी जो है सरकार प्रोवाइड करने जा रही है। मतलब कि अब बिहार के होमगार्ड जवान भी सरकारी कर्मचारियों जैसी फैसिलिटी पाएंगे, क्योंकि सरकार के ऑब्जर्वेशन के ऑडिट जब होती है तो ऑब्जर्वेशन में पाया गया कि बिहार के जो होमगार्ड जवान हैं वो सरकारी कर्मचारियों से कम काम नहीं करते हैं, क्योंकि सरकारी कर्मचारियों से कहीं ना कहीं वो ज़्यादा ही काम करके बिहार सरकार को देती है। बशर्ते बस वो एक बात होती है कि वो परीक्षा दे करके नहीं आए हुए होते हैं और जो राज्यकर्मी होते हैं वो परीक्षा दे करके आए हुए होती है, तो कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। इसी को लेकर के बिहार सरकार ने अब फैसला किया है और सुप्रीम कोर्ट का भी जो है आदेश आप लोगों के हितों में आया हुआ था कि जितने भी होमगार्ड जवान हैं वो समान काम के लिए समान वेतन का हकदार हैं, तो सभी राज्य इस चीज़ को जो है फॉलो करें, जिसमें बिहार सरकार थोड़ा सा जल्दी संज्ञान में ले रही है, क्योंकि बिहार में भी इलेक्शन का दौर आने वाला है। तो इसी में इसी के लिए जो है कमेटी का एक गठन किया गया है जो हैंडल कर रही है, ताकि जितने भी होमगार्ड जवान हैं उन सभी को समय से जो है सारी सुविधाएं प्रोवाइड हो जाए, ताकि ये ना बाद में आ, कहे कि ये सरकार थी तो ऐसा कुछ हुआ। तो सरकार चाहती है आज ना कल तो कोई सरकार इसे लागू करेगा ही, तो हमारे रहते हुए जो है ये चीज़ हो जाए। बिहार के माननीय मुख्यमंत्री महोदय का ये कहना है। उसके लिए कमेटी का गठन हो गया है और आप लोगों को क्या क्या फैसिलिटी इसके माध्यम से मिलेगी उसके बारे में आज के इस खबर में बताएंगे, क्योंकि सामान्य प्रशासन विभाग के साथ बैठक के बाद जो है इस पत्र को जारी किया गया कि आखिरकार जितने भी होमगार्ड जवान हैं उन सभी को किन किन फैसिलिटियों से नवाजा जाएगा। इसके लिए रिपोर्ट जारी हो चुकी है, रिपोर्ट के हिसाब से बताएंगे। तो चलिए खबर में आगे बढ़ते हैं और आप लोगों को बताते हैं एक एक जानकारी स्पष्टीकरण के साथ साथ प्रूफ के साथ। तब तक के लिए एक चीज़ कहना चाहेंगे कि पहली बार अगर चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही खबरों के लिए, और खबर को एक लाइक करके शेयर जरूर कीजिए। तो चलिए खबर में आगे बढ़ते हैं और आप लोगों को बताते हैं। और खबर से जुड़ी किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम, समस्या, क्वेरी होगी तो आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करके वहां पे मैसेज करेंगे तो इंस्टेंटली आप लोगों को जवाब जो है हमारे टीम के मेंबर के से जाएगा और आप लोगों की प्रॉब्लम को जल्द से जल्द सॉर्ट आउट करने के लिए पूरी कोशिश जो है वो लोग करेंगे। तो सबसे पहले आप लोगों को बता दें कि इस स्कीम के तहत जो है बिहार के होमगार्ड जवानों को जो है आप लोगों को सरकारी कर्मचारियों को जितना अवकाश मिलता है अब वो आप लोगों को अवकाश भी मिलेगा। प्रत्येक वर्ष मानदेय का पुनरीक्षण होगा, इसके बाद अनुग्रह अनुदान होगा, सेवा अभिलेख का संधारण होगा, यात्रा व्यय होगा, अपील का प्रावधान भी होगा, कर्मचारी भविष्य निधि ईपीएफ जिसके बारे में आप कहते हैं, बिहार सरकार कुछ दिन पहले भी इसको लेकर के ऐलान की थी, लेकिन बहुत सारे ऐसे जवान हैं जिनको इन, इनकी जो है फैसिलिटी नहीं मिल सकी पीएफ की, जो प्रोविडेंट फंड होता है होता है उसी को कहते हैं कर्मचारी भविष्य निधि, तो इसको लेकर के भी इसमें मेंशन किया गया है। कर्मचारी राज्य बीमा, कार्य का वार्षिक मूल्यांकन एवं नियमित जो है आप लोगों को किया जाएगा। सबसे पहले एक चीज़ यहाँ पे बताना चाहेंगे कि आप लोगों को ये टेंशन रहती है कि इस बार इस साल जो है मेरा रिन्यूअल होगा कि नहीं होगा, तो इन सब बातों को लेकर के थोड़ा सा आप लोग टेंशन में रहते हैं, क्योंकि बिहार में देखा जाए तो होमगार्ड जवानों को आठ से नौ महीना काम मिलता है। तो अब ऐसा नहीं होगा, आप लोगों को बारह से बारह महीना काम आपसे लिया जाएगा और आप लोगों को सारी फैसिलिटी सरकार के जो कर्मचारियों को मिलती है वो सभी मिलेगी। इसको लेकर के जो है सरकार ने स्पष्टीकरण दिया है। अब आप लोगों को बता दें कि आप लोगों को प्रोविडेंट फंड यानी कि भविष्य जो ये क्या कहते हैं, कर्मचारी भविष्य निधि है, इसके तहत आप लोगों को कितने राशि विभाग देगी, कितने आप लोगों को सैलरी से कटेगी और कितने जो है बिहार सरकार के सम्मान निधि राशि से कितने आप लोगों में प्रोविडेंट फंड में आप लोगों को ऐड किए जाएंगे, उसके बारे में भी थोड़ा सा जो है डिटेल में दे दिया गया है कि बारह फीसदी राशि उन्हें अपने वेतन से देना होगा, मतलब आप लोगों के वेतन से बारह फीसदी कटेगी, इसके बाद बारह फीसदी विभाग से की ओर से काटा जाएगा, मतलब काट करके आप लोगों को मिलेगा, विभाग देगी यानी कि, और जो है आप लोगों को जो है एक फीसदी जो है सरकार निधि से पीएफ में की जाएगी। तो कुल मिलाकर के यही बात है। और आप लोगों को बता दें कि ऐसे ही पल पल खबरों के लिए आप लोग बने रहे, हम आप लोगों के साथ जो है ऐसे ही खबरें जो है साझा करते रहेंगे, जो भी अपडेट आती है। फिर मिलते हैं एक नई खबर में, तब तक के लिए देखते रहिए WORLD REPORT।